हाई फ्रेंज आज किस वीडियो में एक 500 वाट का UPS बनाऊंगा मैंने अपनी प्रिविएस वीडियो में एक 500 वाट का इंवर्टर बनाया था अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक आपको उपर स्क्रीन पे और नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा तो इस वीडियो में मैं उस 500 वाट के इंवर्टर की किट में बाकी कॉंपनेंट्स लगाके इसे कंप्लीट UPS बना लूँगा इस वीडियो को स्पॉंसर किया है All PCB ने जो के चाइना के एक अल्ट्रा फास्ट PCB मैनाफेक्टर हैं तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस प्रॉजेक्ट को बनाते हैं सबसे पहले मैंने स्केमेटिक डायग्राम और पीसीबी लेयाउट त्यार की इसके बाद मैंने गर्बर फाइल्स त्यार की और फिर और पीसीबी वेबसाइट को ओपन किया यहां मैंने अपनी पीसीबी के लिए डायमेंशन को सेलेक्ट किया पीसीबी की कौन्टिटी को सेलेक्ट किया इसके बाद मैंने कोट नाओ पे क्लिक कर दिया इसके बाद अपने रिकॉइट पैरमीटर को सेलेक्ट किया और solder mask और silk screen के color को select किया इसके बाद shipment के लिए मैंने अपनी country को select किया और add to cart पे click कर दिया फिर मैंने अपनी गर्बो फाइल्स को upload किया और इसके बाद check out पे click कर दिया इसके बाद अपने payment method को select करके payment कर दी order book करने के 3 से 4 दिन के बाद आपको PCBs रिसीब हो जाएंगी तो इस circuit में हम एक relay use करेंगे जो के हमारे load को main supply और UPS पे shift करेंगी इसके लावा हम एक track और opto track यूज करेंगे जिसकी मदद से हमारा transformer बैटरी को charge करेंगा और इसके लावा हम बाकी के दूसरे components भी लगा लेंगे तो चलिए हम सारे components को kit पे लगा लेते हैं हम एक डावा प्यूसरे लेते हैं बाल इसके लेते हैं भी जावा हम एचा करेंगे झाल भी करेंगे झाल करेंगे झाल करेंगे झाल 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 झाल